उत्तर भारत के यार्न बाजारों ने कीमतों पर दबाव जारी रखा क्योंकि खरीदारों ने बाजार से दूर रहना इसमें पसंद किया। व्यापारियों के मुताबिक स्थिरता मिलने पर वे वापस आ जाएंगे। साथ ही साथ आपको बता दें कि मौजूदा कीमतें आकर्षक हैं, लेकिन कपास में गिरावट यार्न खरीदारों को हतोत्साहित कर रही हैं। साथ ही दिल्ली और लुधियाना में सूती धागे की कीमतों में गिरावट दर्ज की गई है। आपको बता दें कि रिसाइकल किए गए धागे में भी गिरावट आई है। तो साथ ही उधर लुधियाना की अगर बात करें तो लुधियाना में सूती धागे की कीमतों में 10 से 15 रुपए प्रति किलोग्राम की गिरावट आई है, क्योंकि खरीदार अस्थिर बाजार में खरीदना चाहते हैं और ये पहले से ही इस तरीके की मानसिक जो धारणा थी वो बनी हुई थी। सूती धागे की अधिकांश किस्में कम कीमतों पर बेची गई। साथ ही आपको बता दें कि लुधियाना के एक व्यापारी ने बताया कि खरीदार बाजार में स्थिरता का इंतजार कर रहे थे और इसके बारे में क्या कुछ डिटेल में खबर है आपको इस रिपोर्ट में बताते हैं। देखिए इस रिपोर्ट को। उत्तर भारत के यार्न बाजारों में कीमतों पर दबाव जारी रखा क्योंकि खरीदारों ने बाजार से दूर रहना पसंद किया। व्यापारियों के मुताबिक स्थिरता मिलने पर वे वापस आ जाएंगे। मौजूदा कीमतें आकर्षक हैं, लेकिन कपास में गिरावट यार्न खरीदारों को हतोत्साहित कर रही हैं। बता दें कि दिल्ली और लुधियाना में सूती धागे की कीमतों में गिरावट दर्ज की गई है। रिसाइकल किए गए धागे में भी गिरावट आई है। तो उधर लुधियाना में सूती धागे की कीमतों में 10 से 15 रुपए प्रति किलोग्राम की गिरावट आई, क्योंकि खरीदार अस्थिर बाजार में खरीदना नहीं चाहते थे। साथ ही आपको बता दें कि सूती धागे की अधिकांश किस्में कम कीमतों पर बेची गईं। लुधियाना के एक व्यापारी ने बताया कि खरीदार बाजार में स्थिरता का इंतजार कर रहे थे। वे बाजार की मौजूदा स्थिति में जोखिम नहीं लेना चाहते हैं। लुधियाना में 30 काउंट कॉटन कॉम्बेड यार्न तीन सौ पचासी से तीन सौ नब्बे रुपये प्रति किलोग्राम जीएसटी सहित पर बेचा गया था। 20 और 25 काउंट कॉम्बेड यार्न का कारोबार क्रमशः 375 से 380 रुपये प्रति किलोग्राम और 380 से तीन सौ पचासी रुपये प्रति किलोग्राम था। आपको बता दें कि 30 काउंट के कॉर्डेड यार्न की कीमत तकरीबन 340 से 345 रुपये प्रति किलोग्राम थी। दिल्ली के बाजारों में कीमतों में गिरावट जारी रही क्योंकि मांग बहुत सप्ताह थी।
व्यापार सूत्रों के अनुसार खरीदार नई खरीदारी के लिए अनिच्छुक थे क्योंकि वे कीमतों में स्थिरता देखना चाहते थे। बुनाई और परिधान उद्योग से खरीदारी में सुधार को लेकर खरीदार अनिश्चित हैं। उधर दिल्ली में सूती धागे की कीमतों में अधिकांश गिनती और किस्मों के लिए पाँच से दस रुपये प्रति किलोग्राम की गिरावट आई। तीस काउंट कॉम्बेड यार्न का कारोबार तीन सौ पिचासी, तीन सौ अस्सी रुपये प्रति किलोग्राम जीएसटी अतिरिक्त के साथ में और चालीस काउंट कॉम्बेड चार सौ पंद्रह, चार सौ बीस रुपये प्रति किलोग्राम, तीस काउंट कार्डेड तीन सौ चालीस से तीन सौ पैंतालीस रुपये प्रति किलोग्राम और चालीस काउंट कार्ड यानी तीन सौ अस्सी से तीन सौ पिचासी रुपये प्रति किलोग्राम पर कारोबार किया गया था। कमजोर धारणा के बीच पानीपत की रिसाइकल यार्न बाजार में भी गिरावट का रुख रहा। एक स्थानीय व्यापारी प्रीतम सिंह सचदेवा ने बताया कि खरीदार आमने सामने हैं और वे तत्काल ज़रूरत के लिए खरीदारी कर रहे थे। वे बाजार के बंद होने का इंतज़ार कर रहे थे। जब कीमतें बढ़ने लगेंगी तो खरीदार अपनी खरीदारी बढ़ाएंगे। आज यार्न की कीमतों में पाँच से पच्चीस प्रति किलोग्राम की गिरावट आई है, लेकिन कंबर की कीमत पिछले हफ्ते गिरने के बाद एक सौ पंद्रह रुपये प्रति किलोग्राम पर अपरिवर्तित रही। उधर आपको बता दें कि पानीपत में क्या कुछ बाजार का रुख रहा, तो पानीपत में तकरीबन यार्न जो था वो सफ़ेद, सफ़ेद यार्न की अगर बात करें तो कारोबार नब्बे से पचानवे रुपये प्रति किलोग्राम जीएसटी को छोड़कर रहा। और रंगीन उच्च गुणवत्ता यार्न की अगर बात करें तो एक सौ दस से एक सौ पंद्रह रुपये प्रति किलोग्राम यहाँ देखा गया। व्यापारियों के अनुसार कीमतों में सैंतीस दशमलव दो किलोग्राम के सात सौ रुपये प्रति मन तक की भारी गिरावट दर्ज की गई। तो वहीं पंजाब में कपास पिचासी सौ से लेकर नौ हज़ार प्रति मन रहा। हरियाणा में आठ हज़ार सौ से लेकर आठ हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति मन और ऊपरी राजस्थान में आठ हज़ार आठ सौ से नौ हज़ार रुपये प्रति मन बेचा गया।
तो फिलहाल इस शो में इतना ही। अगले शो में फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए आप देखते रहिए Ajayastromoneyguru. नमस्कार।